दिया में colgate डालते ही कमाल हो गया। हेलो फ्रेंड्स, चलिए देख लेते हैं आज के useful kitchen tips, जिसकी वजह से हमारे काम तो आसान हो जाएगी। जो हमें बाहर ले नहीं सकते वो घर पे बना लेंगे, सब कुछ अच्छे से ऑर्गेनाइज होकर रहेगा, घंटों का काम मिनटों में हो जाएगी, सब कुछ हम बेहतरीन तरीके से स्टोरेज कर सकते हैं। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए ऐसे वीडियो में बने रहिए, प्यार देते रहिए। और kabad se jugad हम लगा ही लेंगे, कुछ भी चीजों को हम यहाँ पे फेंकेंगे नहीं। और पसंद आई तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए ताकि सभी लोग इसका लाभ उठा सके और सब कुछ फटाफट कर सके। देर ना करके चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। चैनल में नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देख लेते हैं आज का हमारा पहला वाला टिप्स दाल को लेकर। किसी भी तरह की दाल हो, हम घर पे बहुत तरह की दाल लेकर आते हैं और यहाँ पे दो तीन महीने के लिए हम स्टोरेज करते हैं। तो उस टाइम पे क्या होता है ना, हमारे दाल में थोड़ी टाइम ज्यादा हो जाए तो फंगस रहने की चिंता होती है। तो यहाँ पे इस चीजों को कैसे हम हटा सकते हैं, जब भी ज्यादा मात्रा में हम कुछ भी दालें वगैरह स्टोरेज करते हैं तो इसका थोड़ा सा काम करेंगे, थोड़ा सा सरसों का तेल लेंगे, नहीं तो रिफाइन लेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, हाथ में थोड़ा सा लगा के इस तरह से सारी दालों में लगा लेंगे। यहाँ पे दालों के ऊपर अगर हम तेल लगाते तो कोई खराब नहीं होता है और ये एयर कांटेक्ट में आएगा आएगा फिर भी वो खराब नहीं होगा, अच्छे से स्टोरेज हो जाएगी। और सबसे बढ़िया बात है कीड़े वगैरह नहीं लगेंगे और हमारी चीजें खराब नहीं होंगे। बहुत ही usefultips है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला hacks. इस तरह की बॉटल के लेकर है, कोल्ड ड्रिंक्स की बॉटल जब भी हम पीते हैं तो अक्सर हम इसको फेंक देते हैं। आगे से कोल्ड ड्रिंक्स की बॉटल हम हमेशा स्टोरेज करके रखेंगे ताकि तरह तरह के काम पे कोल्ड ड्रिंक्स बॉटल का हम यूज करते हैं। तो यहाँ पे छोटा सा बॉटल है, इस बॉटल को मैं देखिए बीच से काट रही हूँ, बीच से थोड़ा नीचे यहाँ पे काट रही हूँ। चाकू की मदद से हम चाकू को थोड़ा गर्म करके इस तरह से कोल्ड ड्रिंक्स के बॉटल को काट लेते हैं। काटने के बाद हम इसको दो पार्ट में काट लेंगे और काटने के बाद बहुत ही यूजफुल काम यहाँ पे करेंगे, तो इस वीडियो में बने रहिए। यहाँ पे हमने बोतल को काट लिया, नीचे वाला हिस्सा हमें नहीं चाहिए तो ऊपर का जो ढक्कन वाला हिस्सा है वही हिस्से को हम लेंगे और फिर से चाकू को थोड़ा गर्म करेंगे। और देखिए ऊपर का हिस्से को इस तरह से चाकू गर्म करके इस तरह से काटेंगे, यू शेप में काट लेंगे। तो देखिए यू शेप में काटने के बाद ये हम ढक्कन जो हमने काटा वो ढक्कन नहीं चाहिए, उसको फेंक देते। तो देखिए ये हमारा बहुत ही अच्छा वाला ऑर्गेनाइजर बन गया। तो चलिए काम कैसे किचन में करना है। जब भी हम दाल चावल बड़े बड़े डिब्बे में रखते हैं, ड्रम में रखते हैं, आटा वगैरह पोहा वगैरह, तो उसको निकालने के टाइम में हम कुछ कटोरी डालते नहीं तो हाथ से निकालते, तो कुछ ना डाले इस तरह से प्लास्टिक की हम करके ऑर्गेनाइजर रख देंगे तो हमें बार बार कटोरी ढूंढने की जरूरत नहीं होगा। हाथ लगाते हैं तो हमारी चीजें फंगस होके खराब होती है, एयर लग के पानी लग के, तो बहुत ही usefultips है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला hacks, बहुत ही बहुत ही जुगाड़ू है। तो इस तरह के बॉटल मैंने काटा था, देखिए एक बॉटल का नीचे वाला हिस्सा मैंने काट लिया था, ये ऊपर का हिस्सा है, ऊपर के हिस्से को हम अपने हिसाब से काट लेते हैं।
तो आप चाहे तो इसको बड़े वाले हिस्से में काट सकते हैं तो मैं यहाँ पे मीडियम हिस्सा की तरह काट रही हूँ। इसमें मैं थोड़ा चाकू गर्म करके इसको देखकर अच्छे से निकाल रही हूँ। तो ये ऊपर का हिस्सा नहीं चाहिए, बीच का हिस्सा मुझे चाहिए। तो इस तरह से बॉटल जो मैंने काटा था ना, इसका दो नीचे वाला हिस्सा और ये बीच का हिस्सा यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ। देखिए, दो एक ही बॉटल का यह हिस्सा है। देखिए, इसको हम क्या करेंगे ना, इसका ये निकाल देते, इसका कवर निकाल देते और निकालने के बाद दो हमारा पार्ट मिल गया। तो यहाँ पे मैं जो एक्रिल कलर होता है तो कलर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके ऊपर आप अपने हिसाब से कोई भी रंग लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे व्हाइट कलर लगा रही हूँ ताकि व्हाइट कलर दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है और यूनिक लगता है। आप इसे इतने दोस्तों, जो चीज को हम फेंक देते हैं वहाँ पे यहाँ पे हम यूज कर लिए। आप अगर कलर लगाना नहीं चाहते तो आटे की मदद से, फेविकॉल की मदद से इसके ऊपर ना कलर वाले पेपर लगा लीजिए, नहीं तो कपड़े लगा लीजिए। अकॉर्डिंग टू आपकी चॉइस, जो आपको पसंद आता है, जो आपको इजी लगता है, आप इस तरह से काम कीजिए। तो देखिए मैंने हमने दो बॉटल की तो इस तरह से दो पार्ट को इस तरह से व्हाइट कलर सफेद कलर में कन्वर्ट कर लिया। तो चलिए सफेद कलर लगाने के बाद थोड़ा इसके ऊपर हम ना थोड़ा अपने हिसाब से थोड़ा पेंटिंग वगैरह कर लेते ताकि थोड़ा अच्छा दिखे। आप अपने हिसाब से कोई भी पिक्चर वगैरह कुछ भी वगैरह, नहीं तो कुछ डबल कलर भी लगा सकते, कुछ भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो देखिए इस तरह से मैंने लगा लिया, ये रेड कलर थोड़ा लगा लिया। तो चलिए करना क्या है, यहाँ पे जब पेटी एक होता है, हमारे कार्टून होते हैं, कार्टून को हमने काट लिया। तो यहाँ पे इस दोनों चीजों को बिठाना है। कैसे, आप आटे की मदद से इसको बिठा लीजिए, इसके ऊपर फिक्स कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे गन ग्लू की मदद से इसको अच्छे से फिक्स कर लूंगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने गन ग्लू की मदद से अच्छे से इसको फिक्स कर लिया। गन ग्लू, ग्लू गन जो होता है ना, वो निकलता नहीं है, बहुत ही अच्छे से पकड़ लेता है। कुछ भी आटे है आप लगा लीजिए, वो अच्छे से पकड़ ले। तो देखिए इसको एज ए ऑर्गेनाइजर हम इसको इस्तेमाल करते हैं। बच्चों के आए दिन इतने सारे चीजें हम लोग लेकर आते हैं पढ़ाई के मामले में, तो बच्चे इधर उधर फेंकते रहते हैं। आप कुछ भी इसमें स्टोरेज कर सकते हैं, खास करके बच्चों के लिए बहुत काम और हेल्पफुल है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला hacks हमारा। यहाँ पे जो हमारी पूजा घर में होती है ना, हमारी ये दिया होती है, तो यहाँ पे दिया हमने ले लिए। तो देखिए कभी कभी हमें यह होता है ना, हमें यहाँ पे हमने घर पे हमारे कॉटन वगैरह रहती है, तो हमने कॉटन को आप अपने हिसाब से कॉटन को कोई भी तरह से काम कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कॉटन को ले ली और यहाँ पे गोला बना रही हूँ। तो देखिए इस तरह से हम गोला बना के उसके नीचे वाले हिस्से को इस तरह से खींच लेंगे। कुछ नहीं, ये बहुत ही इजी है। आप इस तरह से गोला बना लीजिए और हाथ में थोड़ा पानी लगा लीजिए, अपने फिंगर में थोड़ा पानी डिप कर लीजिए और ये ऊपर का हिस्सा को थोड़ा पानी लगा के इसको इस तरह से आप इस तरह से रोलिंग कर सकते हैं। तो जैसे देखिए हमारी जो गोल वाली दिया होती है ना, वो हम बाजार से खरीद के लेकर आते हैं, तो इस तरह से हम घर पे बना लेंगे। जब भी, भी होता है ना दिया हमारी खत्म हो गई है और हमें मार्केट जाना पड़ेगा, तो इस तरह से हम जुगाड़ लगा सकते हैं। घर पे कॉटन है, कॉटन को इस तरह से हम दिया करके यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से यूज हम कर रहे हैं। तो हमारी कभी-कभी पंचमुखी दिया हम लगाते हैं फेस्टिवल में, पूजा में, लक्ष्मी पूजा में, तो हमें बाहर से दिया लाना पड़ता है। अगर कभी भी ओकेजनली आप बाहर से मिट्टी वाले दिया ले नहीं पा रहे, पंचमुखी जो पांच वाला मुंह होता है, तो इस तरह से हम कॉटन से, रुई से पांच मुखी दिया बना लेंगे। और हमारे घर पे जो भी नॉर्मल दिया होती है, हम जो पूजा में डेली यूज करते हैं ना, उसी में तेल डाल के हम इस तरह से दिया बना सकते हैं। क्या होता है ना, सब कुछ हमें टाइम पे नहीं मिलता है, जब भी हम इस तरह से जुगाड़ लगा के हमारे काम रुकना नहीं चाहिए। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, हमारा काम बन गया। तो इसमें आप अपने हिसाब से घी तेल जो भी डालते हैं ना, आप डाल के दिया लगा लीजिए, भगवान भी खुश हो जाएंगे, आपका मन भी शांति हो जाएगा, ताकि हमारा काम रुका नहीं, अच्छे से हो गया। usefultips है, यूज कीजिए। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला hacks हमारी। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा प्लेट ले ली और प्लेट लेने के बाद इसमें ना थोड़ा सा नींबू निचोड़ रही हूँ। हाफ नींबू हमें यहाँ पे चाहिए। आपके घर में अगर पुराना नींबू है, हमेशा फ्रिज में रह जाता है, तो इसमें हम डालते हैं। और यहाँ पे एक चम्मच बेकिंग सोडा, खाने का सोडा यहाँ पे मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। और यहाँ पे चलिए देखिए, इसमें हम थोड़ा सा colgate टूथपेस्ट डालते हैं। जेल वाला नहीं चाहिए, वो दूसरी वाला टूथपेस्ट है, जो ब्रांड है तो भी चल जाएगी। तो चलिए हम सबको अच्छे से सोल्यूशन, अच्छा सोल्यूशन बनाते हैं और इसको चम्मच की मदद से करते हैं। हाथ से करेंगे तो हाथ में थोड़ी रिएक्शन होगी, हाथ में थोड़ा हाथ खराब होता है, तो इसको चम्मच की मदद से इसको अच्छे से सब चीजों को अच्छे से मिलाते हैं। करना क्या है, देखिए पूजा घर में जो हमारे भगवान के जो बर्तन वगैरह होती है और खास करके दिया होती है ना, इसमें आरती लगा के दिया लगा के ना बहुत ही काला हो जाता है और बहुत ही काला पड़ जाता है वो पुराना। तो हमने ये सोल्यूशन यहाँ पे बना लिए। तो स्कॉच ब्राइट लेते हैं, स्कॉच ब्राइट में क्या करते हैं, ये सोल्यूशन का अच्छे से डिप करते हैं, इसमें पानी बिल्कुल नहीं लगाएंगे। तो चलिए हमारे घर पे जो भी पूजा की सामान होती है, अगर ज्यादा पुराना हो गया है, काला बन गया है, तो चलिए हम इसको लगा के ना पांच मिनट रख देते हैं। स्पेशली दिया में, आरती स्टैंड में और अगरबत्ती स्टैंड में ये सब बहुत ही अच्छा काम करता है। ये ये सारे चीज एक दूसरे में मिलके बहुत ही अच्छा काम करता है। तो आपको बिल्कुल मेहनत यहाँ पे करना नहीं है। जब भी भगवान के भगवान के बर्तन वगैरह हम साफ करते हैं, बहुत सारी चीजें इस्तेमाल करते हैं, घिस घिस के रगड़ रगड़ के हाथ खराब हो जाते हैं। तो ये छोटा सा काम है, घंटों का काम हम यहाँ पे मिनटों में करने वाले हैं। आप यकीन नहीं करोगे, जब भी आप इसको घर पे यूज करोगे तभी आपको बिलीव होगा कि नहीं ये सच में काम की है और हंड्रेड परसेंट काम करता है। तो सारे बर्तन में तांबे, कांसे, पीतल जो भी है, इसको हम लगा के पांच मिनट के लिए छोड़ देते, उसके बाद बिल्कुल मेहनत आपको करनी नहीं है। देखिए मैं अंगूर मेरी फिंगर से कर रही हूँ, अंगूठी से कर रही हूँ, हाथ में लगा रही हूँ, देखिए किस कैसे ये निकल रहा है। मानो कि हमें कुछ करना भी नहीं है। आप चाहिए तो स्क्रबर में इसको घिस सकते हैं, लेकिन ये अंगूठी से निकल रहा है। कितना अच्छा सोल्यूशन है। हर रोज हम भगवान को पूजा करते हैं तो हमारे बर्तन बहुत ही खराब होते हैं। डेली हमें पीताम्बरी खरीदना, लगाना, पीताम्बरी लगाने से, पाउडर लगाने से हमारे हाथ बहुत ही खराब होते हैं, क्योंकि उसमें बहुत ही केमिकल्स रहते हैं। तो इस तरह से घरेलू टिप्स से, घरेलू उपाय से अगर हम इसको साफ करेंगे तो हमारी काम तो बन जाए, बहुत ही जल्दी हो जाएगा और हमें बाहर जाने की जरूरत नहीं। जो सामान हमारे किचन में हो ना, उसी सामान को हम यूज करके हमारे काम को बहुत ही आसान बनाते हैं। तो चलिए एक मैंने साफ कर लिया और दूसरी देखिए थोड़ा सा नींबू बचा था, इसको डाल के देखिए ये आरती की स्टैंड है, इसको हम थोड़ा घिस लेते। आप बिलीव नहीं करोगे इतनी अच्छे से ये साफ हो जाएगी। देखिए कितने अच्छे से ये साफ हो गया। थोड़ा बहुत चिकनाई काला है, आरती का स्टैंड बहुत ही काला बन गया था, तो ये और एक सफाई में निकल जाएगा। तो देखिए कितना जल्दी हमारा काम बन गया, पानी से देखिए साफ़ कर लिया, कुछ करना पड़ा है, हमें दुकान से लाने जैसे नया लाते हैं ना, उसी तरह से दिख रहा है। कैसा लगा आज का टिप्स? छोटे छोटे घरेलू टिप्स और hacks जो हम यूज़ करते हैं ना, फॉलो करते हैं तो हमारी काम बहुत ही बन जाती है। देसी जुगाड़ से जो हमारा काम बन जाता है, हमें बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं होती है और हमारी समय सामान मेहनत सब कुछ बचती है। समय अगर बचती है ना, हम खुद को देते हैं, बच्चों को देते हैं, खुद एंजॉय करते हैं, हमें तकलीफ़ नहीं होना पड़ता है और झंझट तो बिल्कुल भी नहीं लग, लगना पड़ता है। तो चलिए मिलते हैं कल के नेक्स्ट वाले अच्छे वाले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर और बाय बाय। और अपनी कीमती समय देकर आप लोग वीडियो देखते हैं, इसलिए मेरे सारे दोस्तों को दिल से धन्यवाद। इस तरह से छोटी छोटी टिप्स आप इस्तेमाल कीजिए, यूज़ कीजिए, बहुत ही काम की है और बहुत ही अच्छा लगता है, करने के बाद हमें बहुत ही खुशी होती है। चलिए।